और एक बड़ी खबर आपको पता दे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की दखल के बाद रूस और यूक्रेन के बीच परमाणू युद का खत्रा टाल दिया गया था साथी CNN के रिपोर्ट में इस बात का बहुत बड़ा दावा किया गया एक रिपोर्ट में इदावा किया गया कि रूस और यूक्रेन के बीच 2022 के फरवरी में शुरू हुआ संगर्ष परमाणू युद की तरफ बड़ रहा था लेकिन संगर्ष टालने में दुनिया के सेश्ट नेताओं ने उलेकनिया भूमिका ने भाई यूक्रेन में भारतियों कि सुरक्षित स्वदेश वापसी और उनके सुरक्षा के लिए खुद पीयम मोदी ने कमान संभाली थी बैकाउट कोरवे एवं इलेक्षाने पॉरे आपनादे शब केरे नहां हवे और अपार बंगलाए पाथी द्वाचेश्टा कड़ा हवे कि तो आम्रा अपनादे सेल्टाब दबो आम्रा अपनादे काउके डिरेंशें ट्यम्पे जेते देवोन ना अगाड बातिल जोल बे ना गोड़ी मनुशे टाका माला जोल बे ना संदेश खाली मामले पर शुवेंदू अधिकारी ने कहा कि ममता बेनर जी महिलाओं का दर्द नहीं समस्ती दो महिले से ज़ादा हो गया है वो संदेश खाली पर एक शब्द नहीं बोल रही है प्रोई जोन अनुभाब करेंनी उल्टो दिके विकास सिंग शहो छीयात्तोर जन के जेल खाटिये छैन उल्णो दिके आमादेर बोंदी दी रेखा पात्रों शहो आमादेर पद्दा दी शहो आमादे जाग्रतों मात्री मॉन्डोली तादेर उपोरे फुलिस के दिये तिनमूल कॉंग्रिस ने लोगसभ़ चुनाओ के लिए उम्मेद्वारों के नाम का एलान कर दिया है बंगाल की सभी 42 सीटों पर ममता ने उम्मेद्वारों के नाम का एलान कर दिया सबसे बड़ा चेरा पुरु क्रिकेटर यूसुफ पठान का जिसे ममता बैनार जी ने बैरामपूर सीट से उम्मेद्वार बनाया है वहीं नुसरत जहां का टिकेट कट गया है और बीजेपी ने भी कुछ सीटों पर उम्मेद्वारों की घोशना कर दी है और अब टीमसी के उम्मेद्वारों के नाम भी सामने आ चुके है और इसलिए पिक्चर बिलकुल पश्चे मंगाल में क्लियर हो गई है कि लड़ाई आखिर किसके किसके बीच होती दिखाई दे रही है ये तस्वीर आप देखिए कांधी में शौमिंदु अधिकारी बीजेपी के नेता उत्तमबारी यहाँ पर टीमसी के नेता है जिनके बीच ये मुकाबला होगा उसकी तरह होगली में लॉक्ट चटर जी बीजेपी के उम्मिदवार है तो रचना बनर जी को टीमसी ने मैदान में उतार दिया है और इसके अलावा हावडा पर रथीन चक्रवर्थी बीजेपी के उम्मिदवार है तो प्रसून बनर जी उन्हें चुनावती देंगे टीमसी के उम्मिदवार के तोर पर जिनके नाम का एलान हुआ है और बंगाउं में चांतनी ठाकूर बीजेपी के उम्मिदवार बनाए गए और इसी तरह से स्वामित्र खां बीजेपी के उम्मिदवार हैं बिटलूपुर से और सुजाता मंदल खां को टीमसी की ओर से उम्मिदवार बनाकर चुनावी मैदान में उतारा गया है और तस्वीर अब साफ होती निखाई दे रहे कि किस तरह की टकर पश्चिम बंगाल में होने जा रहे है टीमसी के लोगसभा सीटों पर उम्मिदवारों के एलान पर बीजेपी ने निशाना साधा है और बाहरी लोगों को टिकेट देने का आरोब बीजेपी ने लगाया है तो वहीं कॉंग्रेस ने कहा है कि एक साथ लड़ते तो और बहतर होता यह अभी जब तिनमुल कॉंग्रेस का लीश्ट निकला उसके आदा घंटा पहले ही भतिजा वहाँ पर बराबरा डायलोग मार रहा था बंगला बंगाली को लेके बीजेपी अंटी बेंगोली है यह सब डायलोग बजी चल रहा था आप जब कैंडिडेट निकला बाः निकला जैखा गया के बहार से लोगों को ला रहा है किर्ति आजत कौन सा बंगाली मुझे पतान है यूसुद पंटन कौन सा बंगाली मुझे पता नहीं यूसुद पंटन सब्सक्राइब करें तिनुबल कॉंगने से यह बात कहोंगा कि हमारी कॉंगेस पार्टी ने हमेशा का है कि हम चाहते हैं कि टी एमसी के साथ सिंशेरिंग हो बार्चित हो सम्मान जनक फॉर्मिला डूलना जाए बीच का रास्ता डूलना जाए एक तरफा कोई गोश्णा नही होना चाहिए यह बात सही है कि हमारे और से भी कुछ बयान आये हैं जो कुछ हमको परेशानी हुई है उन बयानों से पर खुले मन से बड़े दिल से इन बाच्चित हमें करने चाहिए तो हमारी दिरूराज हमेशा खुला है हम कहते हैं कि इंडिया जन बंदन को मजबूत कर हमारा कंतब यह है हमारा फर्ज है हमारी प्रादमिकता है और वो भी ममता बैनर जी कहले रही थी ममता जी ने यही कहा है और वो उनने कहा है कि वो बीजेपी को बहराना चाहती हूँ पर मैं समझता हूँ अगर हम एक साथ लड़ते तो अच्छा होता है अभी भी इसी शेरि पठान का सम्मान करना ही था तो उन्हें राजसभा का टिकेट देना चाहिए था या फिर गड़ बंदन से गुजरात में यूसूफ के लिए एक सीट मांग ले नीजी तो पठान को अगर सम्मानित किये जाते सही धंग से कुछ दिन पहले बंगाल में राजसभा की चुना हुई थी बाहर के लोगों को राजसभा को राजसभा की इंपी बनाये गए अगर यूसूफ पठान को सम्मानित करना चाहिए था उनको कुछ पद देकर नवाजा किया जाए यह अगर सोच रही हुती तो यूसूफ पठान को बंगाल के टीमसी पार्टी राजसभा की मेंबर बनाके उनको एंपी पद दिलवाद दी यह तो यूसूफ पठान की बारे में मम्ता बेहां जी कि अगर कोई अच्छा सोच होती तो कम सकम गुजराट ने गडबंदन से एक सीट की बांग कर लेती कि मेरा एक ही उमिदबार खारा होगी गुजराट से उनकी नाम है यूसूफ पठान लेकिन हिया उनकी इसने भीजा गए है कि आम लोगों में धुबी करन हो बीजेपी को मदद मिले और कॉमरेस पाटी हारे बीजेपी के लिस्ट आने पर बीजेपी ने भी ममता बेनर जी पर हमला बोला है बीजेपी के अमित माल भी ने ट्वीट करते हुए लिखा है 42 सीटों में से साथ सीटों पर यानि कि ममता के 17 फिस्दी उमित माल भी ने ट्वीजेपी के लिखा है